दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको सोनाली फोगाट की डेथ पर अली गोनी और राहुल वेद्या के शाकिंग रियक्शन के बारे में बताने वाले हैं तो दोस्तो आप से लुकेस टेक इस वीडियो को इन तक जरूर डिखीगा और अगर आपने हमारे चेनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चेनल को कर दे सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दे दोस्तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सोनाली फोगाट जो के बिग बोस 14 की फेमस कांटेस्टन थी उनका कुछ दिन पहले मरडर हो चुका था और अचानक इस कबर ने उनके फेमस और इंटरटेन्मेंट इंटरस्टी को हिला कर रख दिया दोस्तो सोनाली फोगाट अभी सिर्फ 41 यर्स की थी दोस्तो सोनाली फोगाट और अली गोणी ने बिग बोस 14 में एक साथ पाटिसेट किया था अली गोणी और सोनाली फोगाट के बारे में सबी जानते हैं कि दोनों का घर के अंदर बहुत अच्छा बांड था और घर के बाहर भी दोनों बहुत अच्छे दोस माने जाते थे अली गोनी को जैसे ही सोनाली फोगाट की डेट के बारे में पता चला तो उन्हें बहुत ज़दा दुख हुआ और वो फूट फूट कर रोए और उन्होंने बहुत ही सेट रियक्शन दिया है अली गोनी ने लिखा है के समझ नहीं आ रहा है के क्या बोलूं आपने दो दिन पहले मुझे मेसेज किया था मुझे बिलेसिंग दी थी और मेरे न्यू सांग को बहुत पसंद किया था और पूछा कि क्या मैं इसी तरह का सांग आपके साथ कर सकती हूँ और मैंने आपसे प्रामिस किया था कि I will लेकिन सोरी सोना लीजी ये प्रामिस अधूरा रह गया You will be missed, may God rest your beautiful soul in peace दोस्तों सिर्फ अली गोनी ही नहीं राहुल वेद्य, सल्मान खान और बिग बोस 14 के सभी कंटेस्टन उनके जाने पर बहुत ज़्यदा दुखी है और सबका यही कहना है कि उन्हें बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा के सोना ली फोगाड अब इस दुनिया में नहीं रही दोस्तो आपका क्या कहना है सुना ली फोगाड की अचानक देथ पर हमें कमेट करके जरूर बताईगा दोस्तो अगर आप सुना ली फोगाड के फेन है तो इस वीडियो को करदे like और अगर आपनी हमारी चेनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं तो चेनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रिस कर दें